अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। English grammar बेसिक्स का लेक्चर नंबर 17 आज हम पढ़ेंगे। Parts of speech हमने स्टार्ट किए हुए हैं, उसमें हम noun को पढ़ रहे हैं। Noun का पार्ट वन हम डिस्कस कर चुके हैं। आज जो इसका बाकी हिस्सा रह गया है उसको हम तफसील के साथ पढ़ेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने मीनिंग के लिहाज से noun की Types को डिटेल के साथ पढ़ा था। Common noun, proper noun, Abstract noun, Collective noun, Material noun, Concrete noun, ये सारी Types हमने पढ़ ली थी। अब हम देखते हैं जेंडर की बेस पे noun को कितनी कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। Based on gender the nouns are classified into four classes. Gender के लिहाज से noun को चार इकसाम में तकसीम किया हुआ है। Masculine gender, a masculine gender denotes a male living thing, for example man, boy, ox. जो एक नर जिंदा चीज़ को डिनोट करता है उस जेंडर को हम कहते हैं masculine gender, जैसे आदमी, लड़का, बैल वगैरह। सेकंड है feminine gender. Feminine gender जो है ये masculine gender का ऑपोजिट होगा, उर्दू में हम जिसको मुज़क्कर और मुअन्नस कहते हैं। Masculine gender जो है वो मेल लिविंग थिंग को डिनोट करता है और जो फेमिनिन है ये फीमेल लिविंग थिंग को डिनोट करेगा। जैसे मैस्कुलिन में एग्जाम्पल थी मैन, तो यहाँ पे हो जाएगा वुमेन, बॉय तो फेमिनिन उसका हो जाएगा गर्ल। जेंडर की बेस पे जो थर्ड टाइप है noun की उसको हम कहते हैं common gender. The noun which may be taken as male and female both. ऐसा noun जिसको हम मेल भी कंसीडर कर सकते हैं और फीमेल भी, दोनों तरह से हम उसको ले सकते हैं, उसको हम कहते हैं common gender. For example friend, pupil, child, fish, bird वगैरह। फ्रेंड दोस्त जो है वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकती है। प्यूपिल शागिर्द को कहते हैं, मेल भी होता है, फीमेल भी होती है। चाइल्ड बच्चा, इसमें बेबी गर्ल भी आ सकती है, बेबी बॉय भी आ सकता है। इसी तरह फिश, बर्ड वगैरह, ये सारे के सारे कहलाएंगे common gender. फोर्थ टाइप है on the basis of gender, neuter gender. A noun that denotes a non-living thing and has no specific gender is called a neuter gender. ऐसा noun जो नॉन लिविंग थिंग को डिनोट करे और उसका कोई भी स्पेसिफिक जेंडर ना हो उसको हम neuter gender कहते हैं। नॉन लिविंग थिंग हो और उसका कोई स्पेसिफिक जेंडर ना हो, जैसे pen, book, watch, paper, room, tree वगैरह। उर्दू में तो जब हम इनको बोलते हैं तो तज़कीर तानीस का ख्याल रखते हैं, लेकिन english में neuter gender कहलाएंगे ये। उर्दू में जैसे ये मेरी किताब है, यहाँ पे इसको हम मुअन्नस कंसीडर करेंगे, और ये मेरा कलम है, ये मुज़क्कर कंसीडर होगा, लेकिन english में ये neuter gender कहलाएंगे। अब है ways of forming the feminine of nouns. Noun के मुज़क्कर से मुअन्नस कैसे बनाते हैं वो तरीके हम देख लेते हैं। Noun को फेमिनन बनाने के तीन तरीके हैं। पहला है by using an entirely different word, मुकम्मल तौर पे एक डिफरेंट वर्ड यूज़ करके हम फेमिनन बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैस्कुलिन है बॉय, फेमिनन हो जाएगा girl, brother, sister, nephew, niece, king, queen. दोनों वर्ड्स जो हैं ये एक दूसरे से डिफरेंट हैं। एक तो तरीका ये हो गया noun को फेमिनन बनाने का। सेकंड है by adding a syllable E double S, I N E, T R I X या ए को ऐड करने से उसका फेमिनन noun बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल पोएट, इसके आगे हम ई डबल एस ऐड कर दें तो पोएटस बन जाएगा फेमिनन। होस्ट, इसके आगे ई डबल एस ऐड किया होस्टेस, तो ये फेमिनन बन गया। अब यहाँ पे नोट क्या है, यहाँ पे इन एग्जाम्पल्स में हमने पूरे वर्ड के एंड पे ई डबल एस लगा दिया तो फेमिनन बन गया, लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे हैं उनके साथ ई डबल एस जब हम यूज़ करते हैं तो उनका लास्ट वाला जो वाउल लेटर होगा उसको ड्रॉप करके फिर ई डबल एस लगाएंगे उसका फेमिनन noun बनाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल एक्टर, तो इसका लास्ट वाला जो वाउल लेटर है ओ, इसको ड्रॉप करके फिर ई डबल एस लगा के इसका फेमिनन noun बनेगा। इसी तरह प्रिंस, तो इसका जो लास्ट वाउल लेटर है ई, इसको ड्रॉप करेंगे तो फिर ई डबल एस लगा के इसका feminine gender बनाएंगे। हीरो, हीरोइन, इसके एंड पे आई एन ई ऐड करके फेमिनन noun बनाया। टी आर आई एक्स वाली एग्जाम्पल देखें, टेस्टेटर, टेस्टेट्रिक्स, वसीयत लिखने वाले को कहते हैं टेस्टेटर, और वसीयत लिखने वाली टेस्टेट्रिक्स कहलाएगी। सुल्तान हाकिम या बादशाह को कहेंगे और इसके एंड पे ए ऐड करेंगे, सुल्ताना बन जाएगा। इसी तरह सिग्नर, इसके एंड पे ए ऐड करके इसका फेमिनन noun बनाएंगे सिग्नोरा। सिग्नर इटली में एक तरह का तर्ज तखातुब है, मिस्टर को कहते हैं, बुलाने का एक लकब है सिग्नर। फेमिनन इसका होगा सिग्नोरा। फॉक्स विक्सन, फॉक्स लूमड़, विक्सन लूमड़ी। थर्ड तरीका है by placing a word before और आफ्टर। लफ्ज़ के एंड पे या शुरू पे कोई वर्ड लगा के हम उसका फेमिनन noun बना सकते हैं। जैसे ग्रैंडफादर हमारे पास मैस्कुलिन है, इसका फेमिनन बनाएंगे grandmother. Milkman, milk woman, peacock, pea hen, washerman, washerwoman. अब हम देखते हैं types of nouns according to numbers. पहले हमने अभी डिस्कस की जेंडर की बेस पे, अब हम नंबर्स की बेस पे डिस्कस करते हैं noun की टाइप्स को। नंबर्स की बेस पे जाहिर है दो होंगी, सिंगुलर और plural. Singular noun denotes one person, place और थिंग, जैसे बॉय, पेन, विलेज, कंट्री वगैरह। सिंगुलर noun जो है एक शख्स, जगह या चीज़ को जाहिर करेगा। Plural noun denotes more than one person, place और थिंग।
यहाँ पे बॉय है तो इधर बॉयज हो जाएगा। Pen, pens, village, villages, country, countries. जिस तरह हमने मैस्कुलिन से फेमिनिन बनाने के मेथड्स पढ़े हैं, तरीके पढ़े हैं, इसी तरह अब हम पढ़ेंगे कि सिंगुलर से प्लूरल्स कैसे बनते हैं। पहला तो तरीका ये है कि सिंगुलर noun के आगे एस ऐड कर दें तो उसकी प्लूरल फॉर्म बन जाती है, जैसे boy, boys, pen, pens, girl, girls वगैरह। लेकिन कुछ Nouns जिनके एंड पे एस, एस एच या सी एच की सॉफ्ट फॉर्म या एक्स हो तो फिर हम उसकी प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए अकेला एस नहीं ई एस लगाते हैं, सिंगुलर के आगे ई एस लगाएंगे। For example class, class S पे एंड हो रहा है तो इसकी प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए ई एस लगाएंगे। डिश, इसके एंड पे एस एच है तो प्लूरल बनाने के लिए ई एस लगाएंगे। मैच, सी एच एंड पे है, सी एच की सॉफ्ट फॉर्म च साउंड जो है वो होगी तो फिर हम उसकी प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए ई एस लगाएंगे। इसी तरह watch, watches, branch, branches, tax, X है एंड पे बॉक्स, बॉक्सेस। बहुत से Nouns जो ओ पे एंड होते हैं तो उनकी प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए भी हम ई एस लगाएंगे, जैसे buffalo, buffaloes, mango, mangoes, hero, heroes, potato, potatoes. लेकिन कुछ Nouns जो ओ पे एंड होते हैं लेकिन प्लूरल बनाने के लिए हम सिर्फ एस लगाएंगे, जैसे ratio, ratios, piano, pianos, photo, photos. English में कुछ रूल्स होते हैं, फिर आगे उसकी एक्सेप्शंस भी होती हैं, तो उनको हम फिर उन वर्ड्स को एज इट इज़ याद कर लेते हैं। जिन चीज़ों पे रूल अप्लाई नहीं होता फिर उनको हमें मेमोराइज करना पड़ता है। फिफ्थ रूल है सिंगुलर से प्लूरल बनाने का। ऐसे Nouns जो वाई पे एंड हों और वाई से पहले कॉन्सोनेंट हो तो लास्ट वाला जो वाई होगा उसको आई में चेंज करके और फिर ई एस ऐड करके उसकी प्लूरल फॉर्म बनेगी। जैसे ये वर्ड है बेबी, सिंगुलर है, वाई पे एंड हो रहा है और वाई से पहले वाला जो लेटर है वो है कॉन्सोनेंट, तो प्लूरल बनाने के लिए वाई को पहले आई में चेंज किया और उसके बाद ई एस लगा के उसकी प्लूरल फॉर्म बनाई। इसी तरह lady, ladies, city, cities, story, stories. Next rule है ऐसे Nouns जो एफ या एफ ई पर ख़त्म हों तो उनकी प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए एफ या एफ ई को पहले वी में चेंज करेंगे और फिर ई एस लगा के प्लूरल फॉर्म बनाएंगे, जैसे life, lives, calf, calves, leaf, leaves, knife, knives, shelf, shelves, half, halves. इसी तरह वाइफ, वाइव्स। लेकिन कुछ noun जैसे ड्वार्फ, हूफ, स्कार्फ, वॉर्फ, ये एफ पे एंड हो रहे हैं लेकिन इसकी प्लूरल हम एस लगा के भी बना सकते हैं और वी ई एस के साथ भी बना सकते हैं।
ड्वार्फ कहते हैं ठिगना या बोना जो छोटे कद का पर्सन होता है उसको, हूफ खुर या सुम जो होते हैं उनको कहते हैं, घोड़े के जो सुम होते हैं। और वॉर्फ चबूतरा या घाट सीमेंट का जो ऊंचा सा बना होता है उसको कहते हैं। इनकी प्लूरल फॉर्म एस के साथ भी बन सकती है और वी ई एस के साथ भी बन सकती है। एफ को रिमूव करके वी ई एस लगा के भी इनकी प्लूरल फॉर्म बन सकती है, दोनों तरह से ठीक है। Other words ending in F और F E add S as, जैसे chief, chiefs, safe, safes, proof, proofs, gulf, gulfs, cliff, cliffs, handkerchief, handkerchiefs. ये सारे वर्ड्स भी एफ पे एंड हो रहे हैं लेकिन प्लूरल फॉर्म सिर्फ एस के साथ बनेगी। इन वर्ड्स को भी हमें याद करना पड़ेगा। कुछ Nouns की प्लूरल फॉर्म उनके दरमियान वाले वाउल लेटर्स को चेंज करके बनाते हैं, जैसे मैन, एम ए एन वाला मैन होगा सिंगुलर और एम ई एन मैन ज़्यादा आदमी होंगे, प्लूरल होगा। इसी तरह women, W O M A N ये सिंगुलर होगा, W O M E N ये प्लूरल होगा। फुट, फीट, टूथ, टीथ, इनके दरमियान वाले वाउल्स को चेंज करके हमने इनकी प्लूरल फॉर्म बनाई। कुछ Nouns ऐसे हैं जो अपने सिंगुलर के आगे ई एन ऐड करके प्लूरल फॉर्म बनाते हैं, जैसे ox, oxen, child, children. The plural of fish is fish और फिशेज। फिश की प्लूरल जो है वो फिशेज भी हो सकती है। The form fishes is less usual, लेकिन जो फिशेज है वो ज़्यादातर यूज़ नहीं होती है। फिश का सिंगुलर भी फिश होता है और प्लूरल भी। फिशेज तब यूज़ होता है जब फिश की डिफरेंट किस्म की Types की बात हो रही हो। इन जनरल फिश ही यूज़ करते हैं सिंगुलर के लिए और प्लूरल के लिए। कुछ Nouns ऐसे हैं जिनकी सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म सेम होती है, जैसे शीप, भेड़ या भेड़ें, सिंगुलर प्लूरल सेम होगा। डियर, हिरन, कॉड मछली को कहते हैं, ट्राउट भी एक किस्म की फिश है, सैमन भी फिश है, एयरक्राफ्ट, स्पेसक्राफ्ट, सीरीज, स्पीशीज, इनकी सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म सेम रहेगी। इसी तरह पेयर जोड़े को कहते हैं, dozen, score, gross, hundred, thousand, ये उस सूरत में सिंगुलर रहेंगे व्हेन यूज्ड आफ्टर न्यूमरल्स, जब नंबर्स के बाद हम इनको यूज करेंगे। जैसे फाइव डजन, फाइव डजन नहीं होगा, नंबर्स के बाद जब ये यूज होंगे तो ये सिंगुलर ही रहेंगे। For example, I bought three dozen oranges, three number है, इसके बाद डजन यूज किया, डजन्स नहीं लिखा। Some people reach the age of three score and ten, एक स्कोर जो है वो ट्वेंटी ईयर का होता है, थ्री स्कोर एंड टेन, कुछ लोग जो है वो सत्तर साल की उम्र को पहुंच जाते हैं। The dress cost me five thousand rupees, five number है, उसके बाद थाउजेंड्स नहीं हमने लिखा, थाउजेंड रुपीज़। इसी तरह स्टोन और hundred weight, he weighs above nine stone. कुछ Nouns जो हैं वो सिर्फ प्लूरल यूज होंगे, जैसे names of instruments that have two parts forming a kind of pair. Instruments के नाम जिनके दो हिस्से हों और वो एक पेयर की तरह जुड़े हुए हों, वो प्लूरल यूज होंगे। जैसे bellows, scissors, tongues, pincers, spectacles. Bellows lungs या फेफड़ों को कहते हैं, सीजर्स कैंची, इसके भी दो पार्ट होते हैं, टंग्स चिमटा, पिंसर्स जो छोटा मोचना होता है, स्पेक्टेकल्स ग्लासेस, तो इनके दो पार्ट होते हैं ना। Names of certain articles of dresses, लिबास के कुछ खास आर्टिकल्स जैसे ट्राउजर्स, ट्राउजर्स के दो पांचे होते हैं, तो ये हमेशा प्लूरल यूज होगा। ड्रार्स, ये ड्रार्स पजामे को कहते हैं, ब्रीचीज नीकर या shorts, jeans, tights, shorts, pyjamas, ये जो ड्रेसेस के कुछ आर्टिकल्स हैं ये भी हमेशा प्लूरल यूज होंगे। सर्टन अदर Nouns, कुछ मजीद नाम जैसे कि annals, thanks, tidings, environs, obsequies, assets, ये भी हमेशा प्लूरल यूज होंगे। एनल्स कहते हैं जो एक सालाना डायरी होती है, सरगुज़श्त जो होती है उसको एनल्स कहते हैं, एनुअल से एनल्स। थैंक्स जो है ये भी प्लूरल यूज होगा हमेशा। टाइडिंग्स खुशखबरी, बशारत, अच्छी खबर जो होती है उसको हम कहते हैं टाइडिंग्स, ये भी हमेशा प्लूरल यूज होगी। इन्वायरन्स मज़ाफात, गिरदोनवा, ऑब्सिक्वीज खुशामद को कहते हैं, एसेट्स असासे, तो ये ऐसे Nouns हैं जो हमेशा प्लूरल की तरह यूज होंगे। The following nouns look plural but are singular. अब ऐसे Nouns की लिस्ट है जो लगते प्लूरल हैं लेकिन होते सिंगुलर हैं, जैसे names of subjects, mathematics, physics, electronics, economics, इनके एंड पे एस लगा हुआ है, इसकी वजह से ये लगते प्लूरल हैं लेकिन ये हैं singular. The word news, news जो है ये एक खबर होगी तब भी हम न्यूज़ ही कहेंगे, जैसे हम कहते हैं any good news. Names of some common diseases जैसे मीजल्स, मम्प्स, रिकेट्स। मीजल्स खसरे वगैरह को कहते हैं, मम्प्स जो गल पेड़े होते हैं वो, रिकेट्स, रिकेट्स बच्चों की एक बीमारी है जो मेल न्यूट्रिशन की वजह से होती है, सोकड़ा या सूखेपन की बीमारी होती है, सर बड़ा हो जाता है और बाकी बॉडी जो है वो स्मार्ट रहती है। Names of some games, billiards, darts. Sentences में इनकी एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं हम। Mathematics is his favourite study, यहाँ पे मैथमेटिक्स आर नहीं हमने लिखा, ये ऐसे Nouns हैं जो लगते प्लूरल की तरह हैं लेकिन होते सिंगुलर हैं। No news is good news, यहाँ पे भी वर्ब सिंगुलर लगा हुआ है, इट मीन्स के noun जो है वो भी सिंगुलर है। England won by an innings and 3 runs, an innings.
इंग्लैंड जो है वो एक इनिंग और तीन रन से जीता। अब एन यहाँ पे लगा हुआ है इसके शुरू पे, इसका मतलब ये है कि ये एक ही है, एक इनिंग्स और तीन रन से इंग्लैंड जीता है। Measles is infectious. Billiards is my favourite game. मेरी फेवरेट गेम नहीं है, वैसे एग्जाम्पल के तौर पे सेंटेंस लिखा है मैंने। Means is used either as singular और प्लूरल। जो मीन्स है ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों तरह से यूज हो सकता है, but when it has the meaning of wealth it is always plural. लेकिन जब ये दौलत के मानों में इस्तेमाल हो तब ये हमेशा प्लूरल होगा। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट सेंटेंस है he succeeded by this means और by these means in passing the examination. इसमें दिस मीन्स और दीज मीन्स दोनों तरह से ठीक है। वो इन तरीकों से इम्तिहान में पास हुआ या कामयाब हुआ या इस तरीके से कामयाब हुआ। लेकिन जो सेकंड सेंटेंस है यहाँ पे his means are small but he has incurred no debt. यहाँ पे जो मीन्स है ये दौलत की सेंस में यूज हो रहा है, यहाँ पे ये हमेशा प्लूरल रहेगा। Certain collective nouns though singular in form are always used as plurals. कुछ Collective Nouns जो होते सिंगुलर हैं लेकिन हमेशा वो प्लूरल यूज होते हैं, जैसे poultry, cattle, vermin, people, gentry. Vermin कहते हैं जो हशरात, कीड़े मकोड़ों को, जैसे दीज पोल्ट्री आर माइन। यहाँ पे पोल्ट्री noun यूज हुआ, इसके साथ जो वर्ब है वो प्लूरल है और दीज जो है ये भी प्लूरल के लिए यूज होता है, demonstrative pronoun. Whose are these cattle, मवेशियों को कहते हैं। Vermin destroy our property and carry disease. जो हशरात हैं हमारी प्रॉपर्टी को तबाह करते हैं और बीमारियां लेके आते हैं। Who are those people, जब ज़्यादा सारे पर्सनस होते हैं तो हम पीपल कहते हैं और पीपल हमेशा प्लूरल होगा। There are few gentry in this town, इस टाउन में कुछ ही मोअज़्ज़ीन हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है, as a common noun people means a nation and is used in both singular and plural. For example the Japanese are hard working people. यहाँ पे जो पीपल है ये सिर्फ एक जो जापानीज नेशन है उसके लिए यूज हुआ है। सेकंड सेंटेंस है there are many different peoples in Europe. Europe में डिफरेंट किस्म की कौमें रहती हैं या मौजूद हैं। यहाँ पे यूरोप में इंडियंस होंगे, पाकिस्तानी होंगे, जापानीज़ होंगे, चाइनीज़ होंगे, तो डिफरेंट नेशंस के लिए यहाँ पे पीपल्स का वर्ड यूज़ हुआ है। अगर अकेली उसी नेशन की बात हो तो फिर पीपल यूज़ होगा।
A compound noun generally forms its plural by adding s to the principal word. जो कंपाउंड noun है उसकी प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए उसका जो रूट वर्ड या प्रिंसिपल वर्ड होगा उसके साथ एस ऐड करने से उसकी प्लूरल फॉर्म बनेगी। For example commander in chief plural होगा commanders in chief. Last word के साथ नहीं, उसका जो रूट वर्ड होगा, प्रिंसिपल वर्ड होगा, उसके साथ एस लगा के उसकी प्लूरल फॉर्म बनेगी। Son in law, sons in law, daughter in law, daughters in law, maid servant, maid servants. लेकिन जब बात हो मैन सर्वेंट की तो फिर मैन का जो हम सेंटर वाला वाउल चेंज करके उसकी प्लूरल फॉर्म बनाते हैं, फिर होगा मैन सर्वेंट नहीं होगा, एम ई एन कर देंगे मैन को, एम ए एन की बजाय एम ई एन होगा मैन सर्वेंट्स। सर्वेंट के साथ एस आएगा लेकिन जो मैन है इसको एम ई एन कर देंगे। Many nouns taken from foreign languages keep their original plural form. कुछ ऐसे nouns होते हैं जो फॉरेन लैंग्वेज से english में आए होते हैं, उनकी अपनी ओरिजिनल प्लूरल फॉर्म होती है। जैसे लैटिन से वर्ड्स आए हैं, इरेटम से इरेटा, इरेटम सिंगुलर होगा और इरेटा प्लूरल होगा। फॉर्मूला, फॉर्मूलाए और फॉर्मूलाज भी कह सकते हैं। इंडेक्स, इंडिसेस, मेमोरेंडम, मेमोरेंडा। इसी तरह ग्रीक वर्ड जो हैं, axis, A X I S, axis वाला होगा singular, A X E S plural होगा। क्राइसिस, एस आई एस वाला जो है वो singular, C R I S E S crisis ये plural. Basis, B A S I S basis singular, B A S E S basis plural. Parenthesis bracket को कहते हैं, parenthesis. Hypothesis, S I S जो होगा ये वाला हाइपोथीसिस सिंगुलर होगा और एंड पे एस ई एस वाला जो है ये प्लूरल होगा। Phenomenon singular, phenomena plural. Criterion singular, criteria plural. कुछ Nouns जो हैं उनकी दो प्लूरल फॉर्म्स होती हैं लेकिन उन दोनों के मीनिंग्स डिफरेंट होते हैं। जैसे ब्रदर सिंगुलर है, प्लूरल होगा ब्रदर्स, मीनिंग इसका होगा sons of same parent, same parent के जो बेटे होंगे। ब्रदरन, ब्रदरन कहेंगे मेंबर्स ऑफ अ सोसाइटी और अ कम्युनिटी। इसी तरह इंडेक्स सिंगुलर है, इंडेक्सेस प्लूरल होगा, table of contents to books. और indices signs used in algebra. कुछ Nouns ऐसे भी हैं जिनके सिंगुलर के दो मीनिंग होते हैं और प्लूरल का एक होता है। जैसे लाइट, रेडियंस या लैंप, दो मीनिंग इसके हो गए, और लाइट्स होगा तो सिर्फ लैंप्स इसका मतलब होगा। पीपल, नेशन, एक मीनिंग इसका हो गया और एक हो गया मेन एंड वुमेन। और पीपल्स होगा तो वो सिर्फ नेशंस के लिए ही यूज होगा।
इसी तरह पाउडर, डस्ट या a dose of medicine in fine grains like dust, जो दवाई की एक खुराक है डस्ट की तरह की, उसको भी हम पाउडर कहते हैं। पाउडर्स होगा तो वो सिर्फ purely doses of medicine. Practice habit को भी कहते हैं और एक्सरसाइज ऑफ अ प्रोफेशन, किसी प्रोफेशन की जो प्रैक्टिस है, एक्सरसाइज है, उसको भी कहते हैं। लेकिन जब प्रैक्टिसेस होगा तो वो सिर्फ हैबिट्स उसका मीनिंग होगा। Some nouns have one meaning in the singular and two in the plural. अभी जो हमने रूल पढ़ा इसमें दो मीनिंग उसके सिंगुलर में होंगे और एक प्लूरल में। अब जो हम पढ़ेंगे उसमें प्लूरल में दो मीनिंग्स होंगे और सिंगुलर में एक। जैसे प्रीमाइस, इसका मीनिंग होगा प्रोपोजिशन, और प्रीमाइसिस प्रोपोजिशंस या बिल्डिंग्स। स्पेक्टेकल अ साइट और स्पेक्टेकल्स साइट्स या आई ग्लासेस, दो मीनिंग इसके हो गए। Some nouns have different meanings in the singular and the plural. कुछ nouns ऐसे हैं सिंगुलर में मीनिंग और होगा और प्लूरल में और होगा। जैसे एडवाइस, काउंसल और एडवाइसेस, इंफॉर्मेशन। गुड, बेनिफिट या वेल बीइंग, गुड्स होगा तो मर्चेंडाइज जो आइटम्स होती हैं उनको हम गुड्स कहते हैं। इसी तरह कंपास, एक्सटेंट या रेंज और कंपासेस होगा तो an instrument for drawing circles. Force, strength और फोर्सेस, ट्रूप्स जो आर्म्ड पर्सनस होते हैं उनको कहते हैं। Letters, figures and other symbols are made plural by adding an apostrophe and S. Letters, figures या कुछ दूसरे जो सिंबल्स होते हैं उनमें अपोस्ट्रोफी और एस ऐड करने से उनकी प्लूरल फॉर्म बनेगी। For example, there are more E's than A's on this page. इस पेज पे जो ई हैं वो ए से ज़्यादा हैं। ई जो है वो लेटर है, तो प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए पहले अपोस्ट्रोफी ऐड की और उसके बाद S. Dot your I's and cross your T's. Add two fives and four twos. Abstract nouns have no plural. जो Abstract nouns होंगे उनकी कोई प्लूरल फॉर्म नहीं बनती। They are uncountable. जब वो हैं ही अनकाउंटेबल तो फिर उनकी प्लूरल फॉर्म कैसे बन सकती है? जैसे होप, चैरिटी, लव, काइंडनेस वगैरह। When such words do appear in the plural, they are used as countables. इस तरह के वर्ड्स जब प्लूरल के तौर पे जाहिर होते हैं, लिखे हुए होते हैं, तब वो काउंटेबल के तौर पे इस्तेमाल हो रहे होते हैं। जैसे प्रोवोकेशंस है, प्रोवोकेशन कहते हैं गुस्से को। प्रोवोकेशंस जब होगा तो इसका मतलब होगा इंस्टेंसेस और केसेस ऑफ प्रोवोकेशन, उन एक्शंस की बात होगी जो उस इश्तियाल की वजह होगी। काइंडनेसेस, एक्ट्स ऑफ काइंडनेस, जो रहमदिली के काम होंगे उनकी बात हो रही होगी। तो जब Abstract nouns प्लूरल के तौर पे यूज़ होते हैं तब वो काउंटेबल के तौर पे काम कर रहे होते हैं। Names of substances are also uncountable and are not therefore used in the plural. जैसे कॉपर, आयरन, टिन, वुड वगैरह जो सब्सटेंसेस के नाम होते हैं ये भी अनकाउंटेबल होते हैं, इसलिए इनकी भी प्लूरल फॉर्म नहीं होती। When such words are used in the plural, they become countable with changed meanings. तो ये भी काउंटेबल बन जाते हैं अपने मीनिंग को चेंज करके जब ये प्लूरल फॉर्म में लिखे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉपर्स जब होगा तो इसका मतलब होगा कॉपर कोइंस। इसी तरह आयरन की बजाय जब आयरन्स लिखा होगा तो इसका मतलब होगा फैटर्स। फैटर्स कहते हैं चेन या रुकावट को, जो जंजीरें होती हैं उनको। Tins, cans made of tins, जब टिन्स लिखा होगा तो इसका मतलब होगा वो कैंस जो टिन की बनी होती हैं। वुड्स, वुड होगा तो लकड़ी होगी, वुड्स फॉरेस्ट्स। इसी के साथ हमारा जो noun का टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया है। आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।